देखें, in each of the following figure, AB parallel CD, find the value of X in each case, हमें एक figure दहाँ AB parallel CD है, यहाँ X, यह पूरा एंगल क्या है, एंगल E जो पूरा हुआ X है, X के value फाइंड करने है, तो हम क्या करेंगे, E से एक parallel and EF draw करेंगे, जो EF AB के parallel हो CD, बोद के parallel होगा, क्योंकि AB parallel CD, EF AB के parallel होगा, EF CD के parallel होगा, तो X दो पार्टें बटके, एक एंगल 1 माल ले तो उससे को एंगल 2 माल गते है, तो एंगल 1 plus एंगल 2 is equal to क्या हो गया, X हो गया, अब अब तो एंगल 1 और एंगल 2, अगर AB parallel, यहाँ AB parallel EF है, तो यह दो पूइंटीर एंगल क्या होगा, वह सुप्लिमेंटरी होगा, तो एंगल 1 plus 104 is equal to 180, वह सुप्लिमेंटरी हो गया, तो एंगल 1 is equal to 180 minus 104 is equal to 76, अब एंगल 2 और 116 एंगल 2 plus 116 is equal to 180, वह सुप्लिमेंटरी हो गया, तो एंगल 2 क्या होगा, 180 minus 160, तो एंगल 2 is equal to 64, अब X क्या आगल 1 plus एंगल 2, तो एंगल 176, यहाँ पर 76 find क्या होगा और एंगल 2 क्या 64, तो लोक एड़ करोंगे तो 140, X का value क्या होगा, 140, 40, ओके, यहाँ पर देखिए, कहरा है कि जो AB है, वो parallel CD क्या है, तो find the value of X, यहाँ पर जो AB है, वो CD क्या है, यह पूरा एंगल X है, यह पूरा, इसको find करना, तब एक OE ड्रॉ करेंगे, जो AB के parallel होगा, OE, parallel AB, also parallel CD, वो CD के parallel होगा, क्योंकि CD AB के parallel है, तो OE parallel AB और OE parallel CD, अब एंगल X जो है न, दो पार्ण मी डिभाइट होगा, एंगल 1 बनेगा, एंगल 2 बनेगा, यहाँ लिग जगा एंगल 1 प्लस एंगल 2 चल्टो, X, अब फर्स में आते हैं, AB parallel OE है, अगर AB parallel OE है, तो is called to 180 होगा सब्सेमिंटी बना एका हूज, ko-intrial angle कसम क्या होता है? 180 होता है यंगल 1 plus 40 is called to 180, angle 1 कितना होगा? 180 माल-40, यह 140 होगा अगेन, angle 2 और 35 मिलखे 180 बना एका, क्योंकि ko-intriiner एंगल है, angle 2 plus 35 is equal to 180, angle 2 is called to 180, यह 145, अब एंगल 1 plus angle 2, 140 plus 145 x का बंदिया होगा 285 तो इस तरह से आप angles online portion को deal करेंगे इसके बाद हम लोग triangle स्चार्ठ करेंगे next video में हम लो triangle के बारे में deal करेंगा है various type of triangle according to angle according to side तो किसंदार करेंग तो ऑब में क्या होती है तो इससे deal करेंगे okay thank you so much